नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate D.P.Pandey और आज के इस सीरीज में हम जानेंगे cr.p.c के Section 62 पर। Section 62 कहता है कि समन की तामील कैसे की जाए। पिछली वीडियो में हम लोग जाने थे Section 61 पे समन का प्रारूप कैसे होगा, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से भी आप जाके देख सकते हैं कि Section 61 की परिभाषा क्या है और Section 61 क्या कहता है। और इस तरह की हमारी आईपीसी और cr.pc से संबंधित जानकारी के लिए सारे सेक्शन को, क्योंकि मैं सेक्शन वाइज वीडियो को बना रहा हूं, अलग-अलग सेक्शन में छोटी-छोटी वीडियो को अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली और वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, Section 2 कहता है कि समन की तामील कैसे की जाए। तो पहले हम इसकी लैंग्वेज जानते हैं कि इसकी लैंग्वेज क्या है, उसके बाद इसमें आगे हम बात करेंगे। Section 62 का सब क्लास 1 कहता है कि प्रत्येक समन की तामील पुलिस अधिकारी द्वारा या ऐसे नियमों के अधीन जो राज्य सरकार इस निमित्त बनाए उस न्यायालय के जिसने वह समन जारी किया है, किसी अधिकारी द्वारा या अन्य लोक सेवक द्वारा की जाएगी। इसको यदि हम सरल भाषा में जानें तो समन की तामील पुलिस अधिकारी द्वारा कराई जाएगी या उस राज्य सरकार द्वारा बनाए गए जो नियम है उस नियम के तहत उसके समन की तामील कराई जाएगी, या जिस अधिकारी ने उस समन को जारी किया है उसके द्वारा भी कराई जाएगी, या लोक सेवक द्वारा भी इस समन की तामील को कराया जा सकता है। इसी का सबसेक्शन 2 क्या कहता है उसको जान लेते हैं। यदि साध्य हो तो समन किए गए व्यक्ति पर समन की तामील उसे उस समन की दो प्रतियों में से एक का परिदान या निवेदन करके वैयक्तिक रूप से की जाएगी। दोस्तों, इसका मतलब यह है कि जो समन होता है वो दो प्रतियों में होता है और जिस व्यक्ति को समन जारी होता है उसको एक प्रति दे दी जानी होती है। वो पुलिस अधिकारी या जो कोई भी लोक सेवक है जो समन की तामील कराने गया है उसकी एक कॉपी उस व्यक्ति को दे देगा जिसके लिए समन जारी हुआ था। अब इस सेक्शन का, Section 62 का सब क्लास 3 क्या कहता है उसको भी जानते हैं। प्रत्येक व्यक्ति जिस पर समन की ऐसे तामील की गई है, यदि तामील करने वाले अधिकारी द्वारा ऐसा अपेक्षा की जाती है तो दूसरी प्रति के पृष्ठ भाग पर उसके लिए रसीद हस्ताक्षरित करेगा। अर्थात जो समन जारी हुआ है वो दो प्रतियों में है, एक प्रति जब उस व्यक्ति को डिलीवर्ड की जाती है, दे दी जाती है, तो दूसरी प्रति के पृष्ठ भाग पर हस्ताक्षर कर दे कि उसने समन की तामील कर ली है।
लेकिन कुछ ऐसी स्थितियां होती हैं जिसमें यदि व्यक्ति समन को तामील करने से इनकार करता है और समन लेने से इनकार करता है, या वो घर से बाहर नहीं निकलता है, घर में ही रहता है, समन को तामील नहीं करता है, तो वह अधिकारी, वह पुलिस अधिकारी या वह लोक सेवक उसके घर में घुस नहीं सकता समन को तामील कराने के लिए। उसमें यह हो सकता है कि वो ये लिख दे कि उसने समन को तामील करने से इनकार किया या समन तामील हुआ या नहीं हुआ, वो उसके व्यक्तिगत बातचीत से पता हो सकता है कि उसने समन का तामील कर लिया या नहीं कर लिया, और उसकी एक कॉपी न्यायालय को भेज दी जाती है। यदि उसने उस पर हस्ताक्षर बनाए हैं, समन तामील किए हैं तो न्यायालय को चले जाते हैं, और समन लेने से यदि उसने इनकार किया है तो वह भी रिपोर्ट वह अधिकारी न्यायालय में लगा देते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जाने कि समन की तामील कैसे की जाती है, और आगे अगली वीडियो में हम बात करेंगे सेक्शन 63 cr.p.c. पे कि सेक्शन 63 cr.p.c. क्या कहता है। तो चैनल पे हमारे साथ और भी वीडियो को जानने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। इस तरह की आईपीसी और cr.p.c. से संबंधित सीरीज को हम बराबर ला रहे हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।